रमजान का मुकदस महीना चल रहा है। इस मौके पर दुन्या भर में इसलाम के अन्याई पीश्वर को याद करने में लगे हैं। रोजे रखना, पांच वक्त की नमाज पढ़ना इस महीने में आम बात है। इन दिनों सोशल मीडिया पर रमजान और मुसल्मानों की इफ्तारी से जुड़े कई विडियोज वाइरर हो रही है। पर हाली में एक विडियो सामने आया है जिसने हर किसी को खुश कर दिया है। इस विडियो में एक बिल्ली नमाज पढ़ रहे इमाम पर चड़ जाती है। इसके बाद उनकी ओर से जो प्रतिक्रिया देखने को मिलती है, वो दिल जीत लेने वाली है। NDTV की रिपोर्ट के अनुसार ये विडियो अलजीरिया के इमाम का है, जो तरावी की नमाज पढ़ते नजर आ रहे हैं। उनके पीछे कई लोग खड़े दिख रहे हैं। अचानक एक बिल्ली इमाम के ऊपर कूट पढ़ती है। उनकी आखे बंध हैं। ऐसे में उन्हें ये भी नहीं दिखता कि बिल्ली कूट रही है। आप तौर पर इस तरह की घटना में आदमी डर जाता है। हर बढ़ाहत में आ जाता है या फिर गुस्सा करने लगता है। मगर इमाम ने ऐसा कुछ नहीं किया। उलता उनका रियेक्षन ऐसा था कि लोग उनकी तारीफ करने लगे जैसे ही बिल्ली उनके ऊपर कूटती है। उनके हावभाव जरा भी नहीं बदलते हैं। वो एक हाथ से बिल्ली को प्यार करने लगते हैं। और उसके बदन के सहलाने लगते हैं। आप गौर करेंगे कि वीडियो की शुरुआत में बिल्ली उनके पैर के पास नजर आ रही है फिर वो नीचे खड़ी होकर उनके उपर चड़ने की कोशिश करती है और अपने पैरों से उनके कप्रे को छूती है जब ऐसा होते वो नहीं देखती तो सीधे उनके हाथ पर कूटती है और फिर उनके कंधे पर चड़ जाती है वो भी उसे अपने दोनों हाथों से पकड़ कर नमाज पढ़ते रहते है फिर वो उनके कंधे पर चड़ जाती है और इमाम नमाज पढ़ना जारी रखते हैं थोड़ी देर बाद वो अपने आप उनके कंदे से उतर जाती है वीडियो को फेस्बुक पर शेक वालिग महसास के पेज पर पोस्ट किया गया है इसे साथ लाख से ज्यादा व्यूज मिल चुकी है और हजारों लोगों ने इसे लाइक कर अपनी प्रतिक्रिया दी है वीडियो वाइरिल हो रहा है और अलग-अलग प्लाटफॉर्म्स पर इसे शेर भी किया जा रहा है हर कोई इमाम की तारीफ कर रहा है साथ ही बिल्ली के प्रती स्नेय को सरा रहा है एक ने कमेंट कर कहा मुझे इसमें जो अच्छा लगा वो इमाम की विनमरता और उनकी दुआओं में द्रिंता है अल्ला उनकी रक्षा करे